Radio KGMU Goonj 89.6 FM.
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Radio KGMU Goonj 89.6 megahertz पर मैं हूं आपके साथ सुरभि और आज 12 अक्टूबर का दिन। वैसे तो सुबह से आप लोगों को शायद थोड़ा सा नॉर्मल लग रहा होगा, आप घर से निकले होंगे, काम कर रहे होंगे, लेकिन आपको बता दें कि आज 12 अक्टूबर बड़ा ख़ास दिन होता है। आज वर्ल्ड आर्थराइटिस डे है। गठिया की बीमारी जो बहुत आम होती जा रही है, मुझे ऐसा लगता है कि हर चौथी फीमेल को या मेल को ये प्रॉब्लम होती रहती है। मुझे तो ऐसा लगता है मैं अगर अपने घर में किसकी बात कर लूँ तो पता नहीं कितने रिश्तेदारों को पता चल जाता है मुझे कि अरे यार उनको भी गठिया, इनको भी गठिया। मुझे खुद डर लगने लगा है कि क्या चालीस पचास पे पहुंचने के बाद मुझे भी ये चीज़ें हो जाएंगी। तो आज इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में बात करने के लिए, आपके सारे सवालों के जवाब के लिए हमारे साथ स्टूडियो में हैं किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी के गठिया विभाग से डॉक्टर जूही और एक एक्सपर्ट के साथ एक बहुत बड़े एक्सपर्ट जो स्पेशली हम आपके लिए आर्थराइटिस डे पर जिनको हमने दिल्ली से बुलाया है, सर गंगाराम हॉस्पिटल से rheumatologist lieutenant general doctor Ved Chaturvedi. Sir, welcome to the studio.
धन्यवाद, शुक्रिया।
और आज दो एक्सपर्ट आपस में बात करेंगे और आपके सारे सवालों के जवाब मिलेंगे। हमारा नंबर नोट कर लीजिए, triple eight seven zero one nine one three eight. अगर गठिया से रिलेटेड आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। डॉक्टर जूही, मैं अब आपसे कहना चाहूँगी कि आर्थराइटिस के बारे में लोगों को बताइए और लोगों के जो सवाल हैं मन में पूछते रहते हैं, आज आप डॉक्टर Ved Chaturvedi से उनके जवाब लीजिए।
धन्यवाद सुरभि। नमस्कार। जैसा कि सुरभि ने अभी कहा कि हम इस साल 12 अक्टूबर को एकत्रित हुए हैं यहाँ वर्ल्ड आर्थराइटिस डे के उपलक्ष्य में। वर्ल्ड आर्थराइटिस डे मनाया जाता है लोगों में उससे संबंधित, गठिया से संबंधित जागरूकता फैलाने के लिए और इससे जुड़ी हुई जो भी छोटी बड़ी भ्रांतियां हैं उसको दूर करने के लिए। हमारा इस वर्ष का वर्ल्ड आर्थराइटिस डे का थीम है आर्थराइटिस is treatable, यानी कि गठिया रोग का इलाज संभव है। आज हमारे साथ डॉक्टर Ved Chaturvedi सर यहाँ पर मौजूद हैं, जो कि सर गंगाराम हॉस्पिटल में कंसल्टेंट रूमेटोलॉजिस्ट हैं। Welcome sir. हम उनसे गठिया से संबंधित कुछ सवाल पूछना चाहेंगे, जिससे आप लोगों को अगर जो भी इसके बारे में जानकारी मिल सके, जितना हम दे पाएँ उतना वो कोशिश करेंगे। सर, सबसे पहला क्वेश्चन आपसे ये है कि गठिया रोग किसे कहते हैं, इसके अंतर्गत कौन सी बीमारियां आती हैं और इसके कॉमन सिम्टम्स क्या हैं, लक्षण क्या हैं, कैसे पहचानें कि हमें गठिया रोग है या नहीं है?
देखिए, जनता के लिए इतना मालूम होना चाहिए, जैसे बुखार के सौ कारण होते हैं, ऐसे जोड़ों में यदि दर्द हो या जोड़ में सूजन हो तो उसके सौ कारण हो सकते हैं। तो उसके बाद जब विज्ञान ने पता लगाया कि भाई ये अलग-अलग कारण हैं, जैसे सांप कई विभिन्न प्रकार के होते हैं, ऐसी गठिया भी कई प्रकार का होता है। बहुत कॉमन गठिया जो होता है, जिसको हम लोग रूमेटॉइड आर्थराइटिस कहते हैं। कई लोग मुझसे पूछते हैं भाई रूमेटॉइड आर्थराइटिस को हिंदी में क्या कहते हैं, उसको भी रूमेटॉइड आर्थराइटिस ही बोलते हैं, जैसे कोरोना को कोरोना बोलते हैं। तो रूमेटॉइड आर्थराइटिस उसको गठिया पॉपुलरली बोलते हैं, और एक होता है कमर का गठिया जिसको कि एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस बोलते हैं। तो ऐसे कई सौ प्रकार की बीमारियां हैं। बेसिकली यदि आपको कोई ऐसे दर्द होते हैं या सूजन होती है और आपको लगता है कि रात में मेरे को बहुत अकड़ जाता है, सुबह सुबह ज़्यादा होता है, तो अपने डॉक्टर को, जिसको कि रूमेटोलॉजिस्ट बोलते हैं, उसको दिखाना ज़रूरी है। तो उसमें एक बीमारी तो मैंने बोला रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, वो ज़्यादा लेडीज़ को होती है और हाथ के जोड़ों में ज़्यादा होती है, जो हाथ के छोटे जोड़ों में होते हैं, और सुबह सुबह अकड़ जाएगा और थोड़ा सुबह काम वाम करेंगे तो थोड़ा बेटर हो जाएगा, बट यदि उसका ट्रीटमेंट ना किया जाए तो जोड़ आपके पूर्णतः खराब हो सकते हैं। ये तो हो गया रूमेटॉइड आर्थराइटिस, गठिया। एक होता कमर का गठिया कि आप सुबह सुबह उठे वो आपका कमर अकड़ गया, एक यंग लड़का होगा, जनरली बॉयज़ में ज़्यादा होता है, और ये एक और बीमारी होती है। ऐसे बहुत सारी बीमारियां हैं। कहीं भी इस तरह के लक्षण हों, आपको दर्द हो, सुबह सुबह ज़्यादा होता हो, रात में ज़्यादा होता हो, तो आप एक रूमेटोलॉजिस्ट को दिखाएं।
सर, गठिया किसी जोड़ के अलावा भी किसी शरीर के और हिस्से को क्या प्रभावित कर सकता है?
इनको हम लोग कहते हैं कनेक्टिव टिश्यू बीमारियां। मतलब कनेक्टिव टिश्यू का मतलब ये समझ लीजिए, जैसे आप घर ईंट का बना होता है तो बाकी सीमेंट लगा होता है, ऐसे पूरे शरीर में जितने हमारे सेल्स हैं वो तो ईंट हो गए और जो उससे जुड़ा हुआ है वो सीमेंट है, तो उस सीमेंट को कनेक्टिव टिश्यू बोला गया है। तो कई बीमारियां ऐसे होती हैं जो कि इन कनेक्टिव टिश्यू में इन्फ्लामेशन हो जाता है, इन कनेक्टिव टिश्यू में बीमारी हो जाती है। तो वो जहाँ जहाँ कनेक्टिव टिश्यू है, तो कनेक्टिव टिश्यू तो सब जगह है, आपके बाल में भी है, मुंह में भी है, उसी तरह सिम्टम होंगे। तो कोई बोलेगा मेरे बाल झड़ रहे हैं क्योंकि वहाँ का कनेक्टिव टिश्यू इन्वॉल्व है, कोई बोलेगा मेरे के स्किन में मेरा मेरा जो फेस है वो रेड हो जाता है, कोई बोलता है मेरे मुंह में छाले हो जाते हैं, कोई तो इस तरह के डिफरेंट स्किन में रैश आ जाते हैं। तो कई बार ये बेचारे पेशेंट यहाँ वहाँ भटकते हैं, क्यों? कि उन, उनके बाल झड़ गए तो स्किन वाले के पास जाते हैं। धीरे धीरे पता पड़ता है कि नहीं, ये कनेक्टिव टिश्यू बीमारियां हैं और इसको एक रूमेटोलॉजिस्ट को दिखाना चाहिए। इनके विभिन्न नाम रखे गए हैं बीमारियों को, बहुत कॉमन नाम जो शायद सोसाइटी में मालूम है, लूपस कहलाता है, स्क्लेरोडर्मा कहलाता है, ये सब कनेक्टिव टिश्यू बीमारियां हैं।
Thank you sir. अगला सवाल सर ये रहेगा कि गठिया से संबंधित हमारे जनमानस में कुछ बहुत कॉमन भ्रांतियां फैली हुई है, जैसे कि दही खाने से बढ़ जाता है क्या, चावल खाने से बढ़ जाएगा क्या, या मैं फलानी चीज़ नहीं खाऊं तो कम हो जाएगा। ऐसा कुछ खाने से संबंध है गठिया रोगों का या नहीं है, या हम प्रिवेंट कर सकते हैं कुछ चीज़ ना खा के, या ट्रीट कर सकते हैं कुछ चीज़ खा के, ऐसा कुछ है?
देखिए, कुछ तो भ्रांतियां हैं, कुछ सच्चाइयां हैं। तो जैसे एक ज़माने में कहते थे ना कि साहब आपको चेचक निकल गई, जिसको स्मॉल पॉक्स या चिकन पॉक्स बोलते हैं, तो लोग कहते थे माता नाराज़ हो गई तो भाई माता जी के दर्शन, उनकी पूजा करके आइए। तो वो एक भ्रांति थी। साइंस ने बताया कि भाई ये तो एक वायरल बीमारी है। ऐसे ही गठिया के बारे में तरह तरह की भ्रांतियां हैं, क्योंकि विज्ञान इतना डेवलप नहीं हुआ था। तो जब विज्ञान डेवलप नहीं हुआ होता है तो बहुत सी चीज़ों की भ्रांतियां होती हैं। कोई बोलता भाई दही खाने से हो जाता है, कोई कहता तुम पीपल के पेड़ के नीचे शाम को क्यों निकले थे। तो ये सब भ्रांतियां हैं। बाद में विज्ञान ने बोला कि नहीं, ऐसा नहीं है। हाँ, यदि आपको कोई पर्टिकुलर खाना, आपको कई पेशेंट पूछते हैं कि डॉक्टर साहब मैं क्या खाऊं क्या ना खाऊं, तो हम लोग उनसे यही बोलते हैं कि आप सब चीज़ खाइए। यदि आपको कोई चीज़ नुकसान करती है, कई पेशेंट हमको बोलते हैं कि साहब मैं कॉफ़ी पीता हूँ तो मेरे को ज़्यादा होता है, तो मैं बोलता हूँ मत पियो फिर। अदरवाइज विज्ञान बोलता है कि इसका कोई ज़्यादा संबंध नहीं है, स्मोकिंग से ज़रूर संबंध है आर्थराइटिस का। तो ये हम हमेशा कहेंगे कि स्मोकिंग ना की जाए। और एक और आर्थराइटिस होती है जिसको गाउट बोलते हैं, वो ज़्यादा आप इंडल्ज करते हैं, मतलब कई लोग बहुत ज़्यादा शराब पी रहे हैं या मीट खा रहे हैं बहुत सारा, तो जितनी ज़रूरत नहीं है उससे ज़्यादा खाना पीना खा रहे हैं, मोटे हो रहे हैं, ब्लड प्रेशर हो रहा है, डायबिटीज़ हो रहा है, तो इनको एक और बीमारी हो जाती है, एक और किस्म का गठिया होता है जिसको हम लोग गाउट बोलते हैं, बहुत तेज़ दर्द होता है एक जोड़ में, तो उसको, उसके लिए भी डाइट रिस्ट्रिक्शन ज़रूर लगाते हैं हम लोग कि भाई अपना आप सुधर जाइए, इतने कैलोरी खाने की ज़रूरत नहीं है, मीट खाने की ज़रूरत नहीं है, रेड मीट खाने की ज़रूरत नहीं है, अल्कोहल पीने की ज़रूरत नहीं है। तो वो एक अलग-अलग, वो अलग बीमारी है जिसमें कि हम डाइट रिस्ट्रिक्शन बताते हैं।
जी सर। सर, जैसा कि अभी आपने बताया खान पान से संबंधित कुछ ये चीज़ें हैं जो लोगों में प्रचलित हैं, इसी प्रकार गठिया के इलाज से संबंधित भी कुछ भ्रांतियां हैं, जैसे कि पेन किलर, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है स्पॉन्डाइलो आर्थराइटिस के ट्रीटमेंट का। तो लोग कई बार नहीं लेना चाहते हैं, उनको ज़रूरत होती है फिर भी नहीं लेते हैं। तो इसके बारे में सर कुछ बताइए कि क्या, कब, कैसे लेना चाहिए, किसको नहीं लेना चाहिए।
मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, जब टीबी का इलाज नहीं निकला था तो हमारे देश में ही टीबी के में इतनी भ्रांतियाँ थीं। कोई बोलता आप चले जाइए शिमला में रहिए। हमारे जो पूर्व प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, उनकी वाइफ की डेथ हुई थी टीबी से, बहुत पुरानी बात नहीं है। मोहम्मद अली जिन्ना, उनकी डेथ हुई थी टीबी से। तो उस समय भ्रांतियाँ थी टीबी के बारे में, अब कोई नहीं कहता।
हम्म, जी।
ऐसे ही ये भ्रांतियाँ अभी रूमेटॉइड आर्थराइटिस और इसके बारे में, जैसे आपने बोला कि भाई ये तो पेन किलर लेने से, हाँ साइड इफेक्ट का मतलब ये नहीं है कि सब लोगों को होगा, कॉशियस जरूर रहना है। आप जब गाड़ी चलाते हैं तो कॉशियस रहते हैं कि भाई एक्सीडेंट भी हो सकता है। ये दवाइयाँ सेफ़ हैं, जितनी भी रूमेटोलॉजी की दवाइयाँ हैं ये सेफ़ हैं। हाँ, उन्होंने ऑनेस्टली लिख दिया कि भाई किसी किसी को रेयरली कोई साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। अब मैं दवाई खाऊंगा, यदि मुझे पेट में जलन होने लगे तो मैं भाई दूसरी दवाई खाऊंगा, तो उसका साइड इफ़ेक्ट है। तो मेरा मतलब है ये उतनी ही सेफ हैं दवाइयाँ जितनी कि आयुर्वेदिक या होम्योपैथिक दवाइयाँ हैं। सिर्फ ये चीज़ें स्टडी की गई, उन्होंने ईमानदारी से लिख दिया है कि इसका ये इफ़ेक्ट है और ये साइड इफ़ेक्ट है। जैसे आप हवाई जहाज़ में जाते हैं, हवाई जहाज़ गिर भी सकता है, बट हर हवाई जहाज़ तो नहीं गिर जाएगा ना। तो ये सेफ दवाइयाँ हैं। जो भी दवाइयाँ गवर्नमेंट से अप्रूव्ड हैं, साइंटिफिकली अप्रूव्ड हैं, हाँ उनके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, उसकी नॉलेज होना भी बहुत आवश्यक है, और होगा तो आप अपने डॉक्टर आपका अपने आप बंद कर देगा।
जी सर। सर एक और सवाल इलाज से ही संबंधित है। बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि एक बार मुझे अगर गठिया हो गया तो फिर यह कभी ठीक नहीं होगा, मैं अपनी नॉर्मल लाइफ नहीं जी सकता, अब मुझे इसके साथ ही, दर्द के साथ ही अपना पूरा जीवन गुजारना पड़ेगा और शायद ये मेरे बच्चों में भी चला जाए। तो इसके बारे में सर कुछ बताइए।
देखिए, जैसे हाइपरटेंशन है, ब्लड प्रेशर है, मैं कोई कहता है ना सब ब्लड प्रेशर है और मैं तो दवाई दस साल से खा रहा हूँ, डायबिटीज़ है मैं दस साल से खा रहा हूँ, बट जब दवाई खाते हैं तो कंट्रोल रहता है। कंट्रोल रहने में उनके कॉम्प्लिकेशन नहीं होते। जैसे मुझे ब्लड प्रेशर है, मैं दवाई ना खाऊं तो कल के दिन हो सकता है कि मेरे दिमाग की नस फट जाए, तो मैं दवा खाता हूँ तो मुझे कॉम्प्लिकेशन नहीं होते। ऐसे ही रूमेटॉइड आर्थराइटिस और दूसरी किस्म का गठिया है, आप दवा लेंगे तो जोड़ों में जो आग लगी है वो कंट्रोल रहेगी और जोड़ों को नष्ट नहीं करेगी और आपको ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दवाइयाँ खाना इसलिए भी ज़रूरी है कि यदि ऑपरेशन से आप बचना चाहते हैं, आप अपने जोड़ों को अच्छा रखना चाहते हैं तो दवाई लेनी पड़ेगी, बट वो लंबे टाइम तक लेनी पड़ेगी, जैसे कि डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है।
जी सर। सर आखिरी सवाल, हम जानते हैं कि गठिया जो है वो महिलाओं में ज़्यादा होता है और जो महिलाएं होती हैं वो गर्भधारण वाली उम्र की होती हैं। तो बहुत सारी महिलाएं ऐसी होती हैं जिनको ये लगता है कि अगर मैं ये गठिया की दवाई ड्यूरिंग प्रेगनेंसी खाऊंगी तो मेरे बच्चे पे ख़राब असर पड़ेगा और या तो मुझे प्रेगनेंसी नहीं करनी चाहिए या मेरी प्रेग्नेंट होने की जो कैपेसिटी है वो गठिया के कारण या दवाइयों के कारण कम हो जाएगी। तो बहुत सारी फीमेल्स जो यंग फीमेल्स होती हैं वो शादी के बाद छोड़ देती हैं ये दवाइयाँ। तो उनके उसके बारे में सर बताइए क्या करना चाहिए इस केस में।
ये सबसे महत्वपूर्ण आपने क्वेश्चन पूछा, और चूँकि ये बीमारी लेडीज़ में ज़्यादा कॉमन है तो महिलाओं को ज़रूर मालूम होना चाहिए कि कई दवाइयाँ जो बिल्कुल सेफ़ हैं प्रेगनेंसी में, वो आपका डॉक्टर जानता है। तभी यदि बाय the way doctor पूछना भूल गया है या आप बताना भूल गए हैं तो आप ज़रूर बताइए कि मैंने, मैं प्रेग्नेंट हूँ या मेरी शादी होने वाली है, हम बच्चा प्लान करने वाले हैं, क्या ये दवाएं ठीक हैं? तो वो आपको यदि कोई दवा ऐसी है भी तो चेंज कर देंगे।
तो बहुत सारी दवाइयाँ हैं जो प्रेगनेंसी में सेफ़ हैं। एक और चीज़ है कि ये बीमारी ऐसा नहीं है कि आप शादी हो गई तो दवाई नहीं खाना है, दवाई तो खाना ही है लंबे टाइम तक, तब आपके जोड़ सुरक्षित रहेंगे। हाँ, दवाइयाँ बहुत सारी हैं जो प्रेगनेंसी में भी सेफ़ हैं और आप ले सकते हैं।
Thank you sir.
Sir, जाने से पहले आ, हमारे जो सुनने वाले हैं इस वक्त, एक हेल्थ टिप अगर मैं बात करूँ, एक मैसेज, एक कंबाइंड आर्थराइटिस को लेकर आप क्या मैसेज देना चाहेंगे जनता को, आप वो बता दीजिए।
मैं तो एक सिंगल मैसेज आज भी मैंने टाइम्स ऑफ इंडिया में लिखा है, क्योंकि वो बहुत सारे लॉन्ग लिस्ट मेरे पास लिखे आए थे, ये मैसेज पे साइन कर दिए। मैंने कहा मैं खुद ही बना लेता हूँ अपना मैसेज। यदि आप, मैं आर्मी में था पहले, कि जिसे कहते हैं ना कि सही डॉक्टर के भाई आपकी कार खराब है तो आप साइकिल वाले के पास जाते हैं क्या? कार के पास जाते हैं ना। आप सही डॉक्टर के पास पहुंच जाइए, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, यदि आप टाइम्स ऑफ इंडिया में पढ़ें तो उसमें लिखा है अर्ली, एक एक word important, early referral to a correct doctor that is called rheumatologist will make the difference. तो यदि आप जल्दी जाएंगे और करेक्ट डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपके जोड़ बचे रह सकते हैं, इसका इलाज संभव है। वो सब बीमारियों के लिए भी है, रूमेटोलॉजी के लिए नहीं, सभी बीमारियों के लिए है।
बहुत बहुत शुक्रिया। I hope कि आपको आपके सवालों के जवाब मिल गए होंगे और भ्रांतियों से दूर रहिए, हम यही चाहते हैं और इसीलिए हम कहते रहते हैं कि आपके मन में अपने स्वास्थ्य को लेकर कोई भी भ्रांतियां हैं तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं triple eight seven zero one nine one three eight पर, या फिर आप इंस्टा पर हमें मैसेज कर सकते हैं। वर्ल्ड आर्थराइटिस डे पर हम आप सबसे गुजारिश करते हैं कि भ्रांतियों से दूर रहें और सही डॉक्टर के पास अपने इलाज के लिए ज़रूर जाएं।
और हम धन्यवाद देना चाहते हैं पूरे केजीएमसी का जिन्होंने हमको यहाँ बुलाया, और हमारे वाइस चांसलर साहब जनरल विपिन पुरी साहब का जिन्होंने मुझे अवसर दिया। जय हिंद।
Thank you so much sir. आप सुनते रहिए रेडियो KGMU Goonj 89.6 मेगाहर्ट्ज़, ये है लखनऊ के दिल की धड़कन।
अत्यंत हर्ष और गर्व की बात है कि रेडियो KGMU Goonj आप हमारी फ्रीक्वेंसी 89.6 मेगाहर्ट्ज पर तो सुन ही सकते हैं, साथ ही विश्व के किसी भी कोने में सुन सकते हैं हमारे KGMU Goonj के एप्लीकेशन के साथ, जो अब एंड्रॉइड और आईओएस दोनों पर मौजूद है। एंड्रॉइड यूजर्स हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर पर और आईओएस यूजर्स ऐप स्टोर पर जाकर टाइप करें KGMU Goonj और डाउनलोड करें जानकारी और मनोरंजन से भरपूर हम सबका अपना radio station radio KGMU Goonj 89.6 FM।
Radio KGMU Goonj 89.6 FM.